कैंसर के विषय में जितनी झूठ एलोपैथी में है, उतनी ही बड़ी झूठ आयुर्वेद में भी है। और मैं सभी वैद्यों से और चिकित्सकों से एक निवेदन करना चाहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से कि अगर आपको कैंसर पे अनुभव नहीं है तो आप कृपया रोगी ना देखें। ये किसी के जीवन का विषय है, लेकिन आज मनुष्य इतना लालची हो गया है, हर चीज़ में व्यापार। मेरे सामने एक रोगी है जिसको छोटी सी गांठ थी और उसको ये कह के कि हम इसे पका रहे हैं और फोड़ेंगे। आज इस सिचुएशन में रोगी आ गया है कि मैं भी नहीं समझ पा रहा हूँ मैं इसे किस दिशा में बढ़ाऊँ। तो पहली बात तो जब भी कैंसर की चिकित्सा के लिए रोगी जिसके पास भी जाए, चाहे वो एलोपैथी में जाए या आयुर्वेद में जाए, एलोपैथी में बहुत स्टिक इसका इलाज नहीं है। एक बार ज़रूर आपके पेट स्कैन, सीटी स्कैन में साफ़ हो जाता है, लेकिन दो तीन चार पाँच महीने में रिपीट हो जाता है। आप एलोपैथी में जाएं तो पैरेलल आयुर्वेद ले अच्छे स्थान से। अच्छे स्थान का मतलब बड़ी बिल्डिंग नहीं है, वैद्य किसे ले जो वैद्य के धर्म को जाने। वैद्य का धर्म होता है हर संभव प्रयास करे अपने रोगी को बचाने के लिए। अगर रोगी के पास पैसा ना भी हो तो भले ही अपना घर बिक जाए, रोगी की चिकित्सा पूरी करे। तो ये केस है और पूरा रूप से अब इसको बिगाड़ दिया गया है। तो मैं सभी आयुर्वेद के वैद्यों से भी निवेदन करता हूँ कि आपको पैसा कमाने के लिए बहुत अवसर है।